मैं हूँ आयश्मा और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट बिग बॉस 10 के विनर बनने के बाद मनवीर गुजर काफी चर्चा में रहे थे जब उनका शादी का वीडियो लीक हुआ था इतना ही नहीं उनका एक गाली वाला वीडियो भी वाइरल हुआ था जब वो बिग बॉस की चौफी जीत कर वापस नौइड आये थे हाला कि मनवी ने अपने उस बरताव के लिए माफी भी मांगी थी अब हाली में मनवी ने अपने फैंस के साथ लाइफ चाट करी जी हाँ मनवी ने पहली बार फेस्बुक लाइफ के जरिये अपने फैंस के साथ इंटराक किया उन्होंने बाचीत के दौरान अपने फैंस के हर क्वेश्चन का जवाब दिया चाहे वो उनकी परसनल लाइफ से जुड़ा हो या फिर उनकी बॉलिवुट में एंटरी का मनवीर ने बहुत ही शांती से हर सवाल का जवाब दिया लेकिन चाट के दौरान एक दूसरी अवाज भी सुनाई दे रही थी जो मनवीर को लगातार बुली कर रही थी इतना है नहीं एक फैन ने उनसे पूछा कि वो अपनी हर्यानवी लैंग्विज में कुछ कहें तो पीछे से एक बार फिर से आवाज आई दरसल आपको बता दे कि ये कोई और नहीं बलकी मनवीर गुजर की मैनेजर की आवाज थी जो उने लाइफ चाट के दरान गाइड करती जा रही थी इसके बाद मनवीर ने अपने फैन्स को अपनी मैनेजर से भी इंटर्ड्यूस करवाया मनवीर की मैनेजर भी लाइफ चाट के दरान नजर आई थी जब एक फैन ने उनसे उनकी बॉलिवूज एंटर्यू के बारे में पूछा तो मनवीर की मैनेजर ने जवाब में कहा कि सब सीक्रेट है और सब को धीरे धीरे पता चलेगा मनवीर ने रोडीज में एंट्री के सवाल पर एक जोग के साथ क्वेस्चिन को स्किप कर दिया हम उमीद करते हैं कि हम मनवीर को जल्द टीवी स्क्रीन पर फिर से एक बार देख पाएंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलिविजन और बॉलिवुज की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहें ये फिल्मी बीट